एनिमी स्पाड़े जो ये सन फैमली का हैड होता न ये भागता वो जा रहा होता है कैप्टन के पास अब ये कैप्टन यू यू चिला रहा होता है वही हम देखते है जेंटियान ना फटा फट कार्प से नीचे उतरता है अब उसे देख रहा होता है वही जेंटियान इसे बोलता है कह रहा होता ह हाँ बोल किया वह कुछ काम है क्या अब इसी के साथ में काम वग्रा वह बताती है और जैंटियन गायव होती है वही हम देखते हैं यह जितने हैं सारी सारी नीचरते हैं अब बंदा पुल इना क्या रहते कि हे mर जा तक यह बंदा भागल हो चुका है मेरे को मारे जा रहा है मेरी जान के पीछे पढ़ा हुआ है देखो अब हम देखते हैं ये बंदा बोल ला होता है कि ठीक है फिर मैं भी देखता हूं सालिक किस की अंदर हिम्मत ही तेरे को मारने ही कोशिज कर रहा है मिलिटरी ये बंदे को मारता है रुक किस बारें बात कर रहे हो, नसे वासी मैं तो नहीं हो, क्या हुआ तुम्हें? अब हम देखते हैं वो बंदत जैसी दियान से पता चलता है, कोई तो होता ही निकार के पास में मतलब जैनटियन गया बॉचुका होता है वही जो ये बंदा होता है न ये बंदा गोल लोता है कि हैं आखिर ये बंदा गया तो गया कहां कैर इसी के साथ सेंसिफ्ट होता है और हमें पता चलता है जैंटियान आचुका होता है एक गली की सड़कों पर मतलब नॉर्मल सी गली की जो सड़क होती है वहाँ पर वहीं हम देखते हैं उसकी बहान बोल लिए होते हैं आप को पता है मैं अब अब ज्छादा स्लो हो आपको नहीं पता है वह तो चलो हमें कप्डे भगरहा है ho रही आपको पता है कि तो हम लोग उनकी बड़े पार्टे में जाने वाले हैं तो हमें एक अच्छे-चे कपड़े तो खरिदने पड़ेंगे ना जाने के लिए अब इसी के साथ ये लोग स्टोर पर आ चुके होते हैं जहां पर हम देखते हैं उसकी बैन बता रही होती है ये वाला कैसे रहेगा ये वाला कैसे रहेगा जैंटियान वना कर रहा होता सारी ड्रेस अब इसी के साथ नहीं बंदा नोटिस करता है कि एक बंदा इससे घूर रह यानि कि उस पर बनाएं मतलब नजर बनाए राइअ यह क induced यह बंधा कुछ ना कुछ थो लोग रहुता है दिए मतलब सथ्ब्सक्रारा के इस बंदर मेनेजर लाता कि भाई यह बंदा आता अब हमनेचा गया रहता है बस बस वहाम हमें चे तो नॉर्मल हमें कौल करना पड़ेगा लेकिन उससे पहले मेरे पास एक प्लान है अब ये बंदा अपनी मूचों को ताव मारता हुआ मतलब ये हरकते कर रहा होता है जाली की मूच हैं भी कैर इसी के साथ हम देखते हैं इन लोगने सावा मतलब सौपिंग बगरा कर लिए होते हैं इसकी बहुत जादे घोस हो चुकी होते हैं की बाई जो कपड़े इसने पर्चेस की होते हैं बहुत ज़्यादा सुन्दर होते हैं अब इसी के साथ ये बंदा आ चुका होता है कि सर आप ना प्लेस इधर आईए इधर पे कीजे अब पेमाइंट के लिए उधर की साइड बला रहा होता है मतलब कोप्चे में अब हम बताओ कैसे पेखरने वाले हो भाई मतलब थोड़ी से ट्रेस की 10 मिलियन अब इसकी बहन मत बोलती है गया यूती क्या 10 मिलियन अभे क्या बोल ले हो यह 10,000 कहां से नीद में हो गया तुम अब हम देखते हैं जो इडायन होती है वह यह बात बोले जारी होती है और क्या यूत मतलब यह क्या होती है चलो कहीं ओर चलते है अब उसका हाथ पकड़ते वे लेके जा रही होती है तब ही हपाता चलता है भाई मोटो तोंदुमल आ चुका होता कहा है रहा है की है कपड़े ना ओड लेडी पैक कर रहे हैं ठीक है और अब तुम बोल ले हूँ कि तुम जाने वाली हो मजाक करी हो क्या अब इसी के साथ इसकी बहन कहा रही हूँ थी क्या देखो हमें ना तुम्हारे कपड़े खरीदने ही नहीं है फिर भी तुम हमें कपड़े क्यों बेच रहे हैं बताओ मैंना तुम्हारे क्लाफ कंप्लेइन कर दूँगी अब इसकी बहना डरते हुए यह बात बोल ली होती है वही है मोटू तुंदुमल बोलता है कह रहाता है कंप्लेइन हाहा छोटी लड़की तुमना कुछ जाद ही बोली है तुझे नहीं पता है क्या यहां पर रूल मेरा चलता है पे करेगी नहीं करेगी बता अब भाई वो कुछ बोली रहा होता वही हम देखते हैं जैंटियन ना एक थपड़ देके मारता है क्योंकि यह बंदा बत्तमीजी हाँ तो क्या ले लिए तो क्या क्या करनेगा तुमेरा अब जैंटियन फोड़ा एटिट्यूट में बोलता है यह बंदा बोलता क्या रहते कि हाँ देख देख मैंने तेरी वीडियो बना लिया है अब बोल अब क्या करेगा हाँ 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 तु तो कोट में ये सब आ रहा होता है लेकिन हम देखते हैं यह बन्द को रहा होता है अर बोल ला होता है गरेगा नहीं देता हूं अगर तो पैसे नहीं पेकने के लिए बोलुहां बता अभी सतना इट एन को फटा यहां वह लोग उते हैं जो घुटना लगता है इन सभी लोगों के उपर, अब जैसी गुटना लगता है ना बाई, सभी लोग दूर दूर जाते हैं, मतलब एक गुटनों में इतने सारे बंदे, ये तो साउथ की मुवी फेल कर दी, अब हम देखते हैं, मोटा तोंदुमल बहुत दूर जाके गरता है, इसकी गुद्दे ल लगता है, तुने मुझे जान से माननी कोजिस करी है, मेरे आदमी को युमारा है, मैं पुलिस हो गोल करता हूँ, अब तु तु जाएगा, जाएगा, मरेगा, मरेगा, जैंटेन बोल लो तो जाएगा, चिंता मत कर, वो लड़की मेरी साइड होगी, अब हम देखते हैं, व जादी confident नहीं लग रहा तु, चल ठीक है, वेट करता हूँ मैं तेरा, अब थोड़ी देर के बाद हम देखते हैं, 10-15 मिनट के बाद ना, दरवाजा खुलता है, पता चलता है, बाई, एक सुन्दर सी महिला आ चुकी होते हैं, जो कि हमारी होने वाली है, पुलिस ओफिसर, खैर, ऐसी पुलिस ओफर मिल जाए तो, मतलब मिल जाए तो, भाई, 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 बले, बले, मतलब मैं ऐसी लड़ी को डेट करता हूँ, भाई, खैर, चाने दो, इसी के साथ हम देखते हैं, मोटा तुंदुमल बोल ला होते हैं, कह रहते हैं, कि यह लोग आ गए, पुल होती है, मतलब गुमेन होती है, वो बोल लिए होती है, मैं पहले कैमरा चेक करूँगी, उसकी बाद जो जजमेंट है, वो दूंगी, ठीक है, अब अपने ऑफिसर को बोलती है, उसका ओफिसर कह रहा होता है, जो की मतलब होंगे, पुलिस में थोड़े बड़े बड़े ना पुलिस कॉल पर बात कर लेजे, उसकी बाद मुझे लगता है, जो इन्वेस्टिगेसन है न वो अपने हिसाब से नहीं, बलकि इनके हिसाब से करूगी, अब वो फोन दे देता है, वहीं हम देखते है, बन्दा बोल लाते हैं रहते हैं कि हाहा, तुम मेरे से लड़ना चात पर और कह रही होती, कह रही होती कि हां मिस्टर लूग क्या हुआ, कुछ काम ता है तो मैं बोलो, क्या चाते हो तुम मेरे से, आप मैं बता दो जो पुलिस ओफिसर न, बलकि ये ना चीफ है यहां की, पुलिस ओफिसर वाली चीफ है, खैर जैसी, ये बात मतलब वो बंदा सुनता है न, थोड़े दिर के लिए कुछ बोलता ही नहीं है, थोड़े दिर के बात कह रहा होता है कि ओहो, ये अवास तो चीफ की लग रही है न, अरे नहीं, नहीं, मैं आप और कैसे दे सकते हूँ, आप मुझे बताए कि क्या ओडर है, हम लोग तो बस आप से सीख सकते ह सिखाएंगी, वो सब कुछ जो भी है, ये लड़की बोलते ही ती कि अच्छा, ठीक है, फिर एक बाब बताओ, क्या तो मैं इस दुकान के जो ओनर है, उसे जानते हो गया, अब हम देखते है, जो इसकी चीफ होती है, ये बात पूछ रही होती है, अब जैसी ये सारी सीचे चल रही होते हैं, ये मोटा तुंदुमल काय रहते ही, है, चल क्या हो है, बाजी ही पलट गही, खैर, वो बन्दा बोलता है, मैं उसे पिलकुल नहीं जानता, ऐसे आज कल के कुछते बहुज़ता बौकते रहते हैं, पता नहीं है, मुझे कैसे जानने का Вас ये जानता हूं ज टरकते कर रहा है अब इसकी के साथ ecause यहां बहुत जादे डर चुका होता है अब हम देखते हैं अब आप चीफों विचारे की भोली नहीं कि नीकल लिए होती है वहीं हम देखते हैं यह लड़की बोल लishing सब्सक्राइब करते हैं तो जो कंप्लेन है वापिस लिना चाहता है क्या लगता है कि ऐसे तो हर किसी को तक मतलब र liner करने की जरुतरी नहीं है वैसे नोरे पर क्रीमेंट बता ना चुछ को फोन अपना बजने लगता है तुमने मेरे दस मिलिन चुरा है इस टाइप की मतलब बाते जो है रिकॉर्डिंग जो हुई होती है वह मतलब बजने लगती है अब जैसे रिकॉर्डिंग बसती है यह बंदा घबरा जाता है और हम देखते जंटियान बोलते हैं कि वाव वेरी सही टाइम पर तुम्हारी रिकॉर्डिंग बज गई है तुम तो गुंड़ा बन नहीं कोशिस कर रहे थे ना चलो फिर ठीक है अब जैल में जाओ मुझे जैल पहुचाना चाहते थे अच्छा हुआ तुम्हारे साथ जैन्टा इनी बात बोलता है और कह रहाता है कि याद स से लड़की बोलिक होती है चाहिए कि रियुक्तित की मिश्टर या सर जो भी बहुत तो जैस की बहुत हो रहा होता है मुझे टो डौट नहीं हो रहा हुता है केर सीन से प्लता है हमें ना ओफिस वगएरा का सीन दिखाई दे रहा हुथ है जहां पर हम देखते हैं ये लोग कोपचे में आ चुके होते हैं कोपचे में आते ही ना भाई वो लड़की इस तो हाथ पकड़ लेती की सर दोस्त मैं आपके लिए आई हूं सही टाइम पर आई ह बातचित वगएरा करी है लेकिन सीनियर ऑफिसर है ना उसका नाम पता है यूजीरो है जो की कैप्टन भी है जैंटियन बोलता है कि अच्छा मैंने तो इससे पहले ऐसा नाम कभी सुना ही नहीं यह नाम जाना बचाना क्यों लग रहा है क्यार हम देखते हैं वो लड़की सब्सक्राइब करते हैं कि यहां पर आन चुके हैं तो फिर फटा-फट रेटी हो गया आपके आप से मिलने के लिए और उसने आपके लिए गिफ्ट वगरा जो तो विजबाए है जैंटियन थैंक्स बोलता है इसी के साथ हम दिखते हैं वो लड़की ना कुछ और भी देत एक इसके साथ में उस सैंगान जो फैमिली है उसके साथ में ठीक है और वैसे भी छोटी मोटी मचो मचली है ना वो कब तक बड़ी-बड़ी समंदर के अंदर तैरते रहेगी कभी तो बहार आएगी ना और जैसी बहार आएगी वैसी मैं मैंसे किसी को नी छोड़ूँगा म मेरी प्रोपरटी कप जाकरने को सुतरी थी ना अब हम देखते जंटियान बहुत ज़्यादे घुस से मा चुका होता है वही हम देखते हैं वो लड़की गह रहे होती कि यस बॉलोगे हम वही करेंगे अब यह लड़की फिरसे से ग्रीट कर रही होती है यह सब कुछ चल र कि उसे भी सरमाने लगती है वह बचारी कह रही होती कि शिट यह क्या करके आ गए अब हम देखते हैं वह चड़री होती है और यह पुलिस वाली को जीब चुडाती है क्यार सी इनसेट होता है रात तो होची होती है और यहाँ पे पारट्ी साथी के महुál होता है वो बन चुकँ होता है जिस होटलनला पारट्ी होरी होते है महाँ पÁिससारे सारे बंदे आरहे होते और एक एक करकर जा रहे होते है यह रहते हैं जो सीटिंग के दे बहा Rep damp AH न जैंट्याइन साथ में उसकी बहन बीद दे भी बन रहे हैं कि वाओ कितना सुंदर है कि पहली बार ऐसी पार्टी को अटेंड कर रही हूँ कि यहां पर आ गए जैंट्यान अब हम देखते हैं यह लड़की बहुत जादे खुश हो रही होती है इसके साथ पीछे तिन लड़क है कौन और सीटिंग ना कुछ जादे एक्साइटेड है इससे मिलने के लिए है ना कहीं है इसका बॉइफ्रेंड तो नहीं है अब यह सारी बाते हो रही होते हैं जिसमें से एक तीसरी लड़की होते हैं वह बोलती है कि यह बंदा थोड़ा हैंडसम लग रहा है क्या यह किसी बाद होने वाला है अब यह लड़की बहुत जादे निरास हो जाती है वहीं हम देखते हैं पहली लड़की कहरी होती कि वैसे इतना बुरा भी नहीं है सोल्जर है ना मुझे लगता वैसे जब सूटिंग को जो सूटेबल वाला बंदा मिलेगा ना तब यह लड़का पिट रहा होता है किसे उस बंदे को कहरा हम देखते हैं यह बंदा बाहर निकलता है कि सीटिंग का बढ़ देता आज रात को तो मैं कैसे नहीं आता है यहाँ पर आप जो सेकंड फ्लोर पर जा सकते हो आप सेकंड फ्लोर पर जाए अमीर वालों में लेकिन हम देखते हैं वो जान च्टीनग फिर्स्ट फ्लूर पे हैं तो मैं जाओंगा मुझे उससे मिलना जो है मुझे उसी को तूढ़ने के लए आप और यह दो चुक्त बहुत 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 बुला कड़ शूर कर दो उसे घ्रटेंग यह हिंति लड़के को साथ अपरोच करने की और यह लड़क जो लड़की जाए बात कर रहा होते हैं कि इसकी मंगेतर ही होने वाली इसकी निकाहों में कैर दिखते हैं बंदा गुष्टे से आता है और आगी की तरव बढ़ रहा होता है और हम देखते हैं एक लड़की बोल लिए होती कह रहे थी कि अरे ये तो लुंग है ना कैप्टन यू का भाई है ना वाउ ये सुटिंग की बहुत ज़रा तारिफ करता रहता है अब आएगा मज़ा अब देखो क्या देखने को मिलता है कैप्टन ये नहीं है पहली हम देखते हैं पहली लड़की बोलता है सेटिंग साफ इंकार कर देती, बोल ली होती, कह रही थी कि तुम्हें जो बोलना है, तुम यहीं आके बोलो, समझे अब वो लड़की यह बात बोलती है तो यह बंदा के बोलता है, कह रहाता है कि ठीक है फिर सही है, तुम सभी लोग बाहर जाओ मुझे ना, सेटिंग से तुढ़र की परिशनली ही अच्छा तो तुम जेनटिंग हो, खेरी बंदा तुरंत यह बात पहचानने के बाद यह बात बोलता है, मतलब जेनटिंग नाम पॉपलर हो चुगा है के रहा हम दिखते जैंटियन बोलता गया रहा है कि हाँ मैं हूँ क्या हुआ कुछ हुआएगा तुम्हें मैंने तेरे बारे में बहुत कुछ सुनाए तू अच्छा खासा फाइटर है ओहो यहाँ तक कि तूने चैन फैमिली के मोगोन को भी हरा दिया लेकिन मैं तुझे बता दूँ तुझे पता होना कि मोगोन मेरे सामने कुछ भी नहीं है जैंटियन बोलता है कि तो क्या यह बंदा बोलता है कि अच्छा ज्यादा स्मार्ट बनने ही कोसिस कर रहा है लड़कें की सामने पिटेगा क्या अब भाई ये बंदा लड़कों के सामने पिटने की तिमकी देता है साथ ही बोल ला होता है कि सेटिंग मेरे साथ चलो मुझे तुमसे कुछ काम है मुझे तुमसे बात करनी है अब वो हाथ पकड़ने के लिए हाथ आगे बढ़ाता है खेर हम देखते हैं ये बंदा गुस्से में आ चुका होता है और बोल ला होता है कि मरना चाहता है न अब ये बंदा जोर से पंच देने की कुसिस करता है जंटियन के ओपर मटैक कर रहा होता है लेकिन हम देखते जन्टियान भी अपना पंच बगरा निकाल लेता है अब दूनों का जो पंच होता है आपसमे टकरायाते हैं और इसी के साथ पदर जलता है एक का छोटा है एक का बड़ा है पंच खेर हम देखते हैं बड़ा बाला पीछे की सब जाता है क्योंकि भाई उसका बड़ा है इसलिए वो एंटर निकर पाया पंच जो भी है केर हम देखते हैं ये बंदा बोल लाता है गया रहते की अच्छा तेरे अंदर थोड़ी पावर तो है तू सच में मेरे से लड़ना चाता है मेरे खिलाफ लडना चाता है जेंटियन बोलता है के रहते की तो क्या अगर मैं तेरे खिलाफ लड़ना भी चाता हूँ तो क्या अब जेंटियन ये बात बोलता है ये बंदा क्या रहते की अच्छा तुझे पता भी है मैं कौन हूँ जानता है तू मेरे बारे में मैं 10 साल की उमर में इस पेसल फोर्स में एंटर कर गया था उसके बाद 15 साल के उमर में मैंने आर्मी जोइन करी मैं सेकंड लेफटनेंट बन गया उस टाइम के बाद 18 साल में ही मैं सेकंड लेफटनेंट बन गया उसके बाद मैंने इतनी सारी गन यूज करी है जितनी तुने कभी देखी नहीं हो जैसे तू बोल लाता ना मज़े माफ कर दे ना फर्स टाइम तो मुझे ऐसे लगा कि जैसे कि मैं किसी का इंटर्व्यू ले रहा हूं लाइक किसी का रेज्मे बगरा चक कर रहा हूं रेकूर्टमेंट के लिए अब जैसी ये बात बोलता है सबी लोग हसरे होते हैं साथ में ह तुमारा जो दोस्त है सच में मरना चाहता है भई हर किसी के खिलाब बोलना है वही हम देखते हैं तीसी लड़की बोलते है रिति कि हा तुमारा फ्रेंड के अंदर ना बहुत ज्यादा हिम्मत है जरा देखो तो वह लुंग से लड़नी कोसिस कर रहा है ऐसा लड़े से वह लड़े के अटेक कर रहा होता है वही हम देखते हैं जेंटियान बोलता है कि बहुत ज्यादा ही घमंडी है यहां तक कि बिल्कुल भी डर नहीं है निडर बनरके बैठा है तब ही पीछे सवाज आती है रुक जाओ अब यह और कोई नहीं होते है बलकि सेटिंग के जो लेकिन यह बंदा है ना यह लड़ने की कोशिस कर रहा है चलो भूल जाते है इस मैटर के बारे में अब अंकल बोलते है रहती कि हाँ ठीक है तो अच्छा होगा अब तुम महां समझदार होते जा रहे हो ठीक है हेलो बोलो कैप्टन यूगो अब हम देखते हैं वह जैंटि इस लड़ने का बोलता है जो कि संट फैमली का हैड होता है बोल ला होता है कि यह तू है मुझे विश्वास नहीं हो रहा तू यहां पर आ रखा है खेर यह बंदा यहां पर है इस पार्टि में हाँ अब हम देखते जैंटियन बोलता है कि ओह ओ यह तो वह ग्रेट आदमी ह है ना जो अपनी वाइफ और बेटे को छोड़के भाग गया था जैंटियन बिसकिच उसकी ले रहा होता है यह बंदा बोलता है कि तेरी तो साल एक क्या लगता है तेरे को जो तेरा माना आएगा तो वो करेगा मेरे पीट पीछे मेरी फैमली के पीछे यह अटैक कर रहा थ भाव की तो रहा है ने नेता है क्या क्या तेरे को ठोड़ी मार्सलार्स आती है तो किया इसका मतब तो और जिसमरे के रहा है तो अब जैसे इसके ने नहीं हो कि नहीं नहींugen पैले है जो और बडुे हो जा लोन बेकार इनसान है इसने मेरे जम नहीं ता ना घर के अंदर तब इसने मेरे घर में आके लूटा बाई इसे मार जान से मार इसे छोड़ना नहीं केर हम देखते है लुंग बोल लो थे कि मैंने प्रॉमिस किया है एंकल बेन को कि मैं ऐसा कुछ नहीं करने वाला लेकिन इस बन्दे ने गुस्सा तो दिला रखा है अगर ये मेरे पैरों में गिर के मेरे से माफ ही मांगता है ना तो मैं इसे छोड़ने की बारे में सोचूंगा कैसा रहेगा बताओ मुई हम देखने सेटिंग बोल लिए होती कह रही होती कि हाँ भाई तु सही बोल ला है चल वैसी बेगर ये बंदा भागा नहीं होता ना तो फे तेरा भाई से कपका पहुचा चुका होता उपर अब इसी के साथ हम देखते हैं ये बंदा बोल ला होता है कि निल्डाउनो मेरे सामने अभी अब हम आप़ी मागने के लिए बात बोल ला होता है जेंटियान बोलता है जatra आगर रहोता है कि क्या क्या अगर मैं ना जुकू तो बोल अब इसी के साथ ना जेंटियान ते जोसने वाइन वगरे ले रखी होते है वो भाई उसके पैर पर डाल देता है अब इतनी घोर बेस्ती होने के बाद भाई मैं तो नहीं सहता खैर हम देखते हैं ये बंदा बोल ला होता है गयार होता है कि अब तो तु मरना चाता है मेरे खिलाफ जाने की कोसिस कर रहा है कितनी कोसिस कर ली लेकिन तु मेरे खिलाफ ही जाना चाता है न आप तु गया अब हम देखते हैं जो अंकल होते हैं न वो बोल ले होते हैं गयर होते की लोग मेरी बेटी का बड़े है आज बोलो मत और यह हरकते करना बंद करो खेर हम देखते हैं वो बंदा बोलता गया रहते कि अंकल वैन देखो ऐसे प्रिटेंड करो जैसे कि आपने कुछ देखा ही ना हो और हाँ कोटा कॉम्टिसन भी तो है मैं उसका ख्याल लख लूँगा चिंता मत करो अब कोटा कॉम्टिसन का नाम सुनने के बाद ना भाई अंकल चुप हो जा दो क्योंकि अंकल के साथ कुछ हो नहीं होगा ला है बहुत बड़ा वो आगे पता चलेगा जन्टेंड बोलता गया रहते कि यह यह की कोई जुरुत नहीं है तीम सेगिंड के अंदर मामला तमाम हो जाएगा इसे रोक नहीं क्या जुरुत है छोड़ दो ना अब अपनी ड्रेस पगर उताल लेता है कोट पगर उताल ले होता है तीसरी लड़की बोलती कह रिती कि भाई तेरे अंदर बहुत हिम्मत है बहुत हिम्मत है सिया बोल ली होती है जिती कहरे यार छोड़ो उससे बहस मत करो तब ही हम देखते हमें एक बंदा दिखाए दिता जो कि चिसमा और लगा रखा होता है बोलना होता है यह इडियेट है इसे नहीं पता है यह बंदा कर क्या रहा है इसे नहीं पता कि कैसे चूस करते हैं क्या करते हैं क्यारी बंदा अलगी थोड़ी दिखा रहा होता है वहीं हम देखते हैं वो लड़की इसके पास आते हैं रिटी कि कौन सी फैमिली से ब्लॉग करते हो तुम बताओ कौन सी रिच फैमिली से ब्लॉग करते हो तेरी बात करने के हिमत कैसे है रहा है वही हम देखते है जो सिटिंग होती है वो भूल ली होती है ट्यान देखो फाइट करक्स के अपने आपको प्रूफ करने ही कोई जूरुत नहीं है ठीक है ऐसे इंसान से पंगा मत ही लो जंटियन बोलता है कि तुम लोग ना परिसान मत हो, अब वो ना तुमें कभी परिसान करे गए यह नहीं, क्योंकि वो ना अब ऐसे पुजा करने वाला है मेरी जैसे की गौद की करते हैं अब जैंटेन जैसे ये बात बोलता है ना भाई सब भी लोग इसके उपर हसरे होते हैं साथ ही हम देखते हैं एक लड़की बोली होती कह रहे थी कि क्या ये बंदा सच में मरना चाहता है जो ये लोंग से ऐसे पंगा ले रहा है दूसरा बंदा बोलता है कि मुझे ये तो नहीं बता लेकिन मैं ये जरूर कह सकता हूँ कि जो पागल लोग होते है ना उनके अदर डर नाम की चीज़ी नहीं होती है खेर तभी तीसरा बंदा बोलता है कि जाओ जल्दी कैप्टन यू को बला लाओ उनने जल्दी बोलो कि यहाँ पर आने के लिए बेटर कहता है कि येस बोस अब इसी के साथ ये बंदा कहा रहाते कि मैं तेरी हिम्मत की ना दाग देता हूँ बेटा अब तेरे लिए बड़े सम्मान की बात है कि तो एक बहुत बड़े ancient martial arts से पंगा लेगा मतलब मरेगा अब हम देखते हैं वो टकला आद में बोल ला होते कि यह रहती क्या ancient martial arts यह तो मैं पहली बार देख रहा हूँ फर्स टाइम मेरा कीज मैं ऐसे किसी बंदे से बंदे को देख रहा हूँ वही हम देखते हैं जो यह son family का head होता है यह बोल ला होते कह रहा होते कि giant and capable तो है लेकिन इसके सामने बिल्कुल भी नहीं अभी मरेगा मरेगा वही हम देखते है giant and कह रहा होते कि interesting आजा मेरे सपंगा लेने लेगा न तू आजा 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 बेटा आजा हम देखते हैं यह बन्दा आता है कि तुझे नहीं पता आसमान कितना हुछा ए खैर मुझे नहीं पता भाई आसमान के बात कहाсь से आगई यह बन्दा जैसी पंच टेका मरता है집 थे यह बंदा यह साइड आ होता हसने वाली बात है ना अब हम देखते हैं जैंट्यान हसरा होता है यह बंदा बोलता है कि साल है तुझे कुछ नहीं पता डॉच मत हो अगर हिम्मत है तो खा के देख अब भाई खाने की क्या बात है तुम मार के देखना मतलब मार के दिखा खैरे बंदा जैसी लाग के के मिभवशा आ चुका होता है कि कमीने सारे मूवश्eln लूटच कर रहा है क्यों डॉच नार्च कर रहा है यह कोई बात होती औरद लूट wordt यह हो क्या रहे मुझे यहां से जाना चाहिए अब सिष्सेट होता है उसी टाम पर हमें पता चलता है जो यह यू又 हुआ है कि अब हम देखते हैं कि कितना सोसरावा हो रहा है बाहर था तो मुझे सुनाई देगा अब लना जैसे अंदर लोगता है ऑंगा उनके पास बाग चुका होता है और बोलना होता है कैपٹैन यू सही समय पर आयो वह जो बन ना जो कल पर सो भाग गया था है ना वह इस टाइम रूम के अंदर ही ए पतल पाटी के अंदर ही है क्या हम देखते हैं यह बचे जा रहा होता है और देखता है यह इंसान मुझे जाना पेचाना क्यों लग रहा है खैर तबी उसकी बहन बोलती है रहे थी कि भाई देखे इसकी टांगे तोड़ दो बाई टांगे तोड़ दो अब उसने जो कपड़े पहन रखे होते है यह बंदा नोटिस करता है कहरा होते है कि यह तो सल्क ट्रैस है जो की हमें हमारे कनेक्शन की वह सही मिलती है एक इसका मतलब नई नई भाई नई भाई अब इस बंदे को पता चल चुका होता है कि जैंटेन एक्चली में है कॉन वही हम देखते हैं इस बंदे को बहुत ज़ादे गुसा आचुकी होती है लोग को कह रहा होता है कि आप तो तु मरेगा साले छोड़ूंगा नहीं तुझे जैंटियन बोलता है कि मैं भी बहुत जादा बोर हो चुका हूँ आजा आजा अब एक मिनिट इसने तो भाई कोट उतार रखा था ना कोट कहा से पहन लिया खैर हम देखते हैं तभी पीछे नोटिस करता है क्योंकि इसका जो भाई ता ना कैप्टन यूग वो आ चुका होता है अब वो बंदा आता है अब इस बंदेने क्या किया होता है अपनी भाई को लाद दे के मार दी होती है मुझे नहीं पता क्यों खैर सबको पता है वो बात तो अब ये तुरंट आती है लाद इसके मुँपे पढ़ती है और ये बंदा भाई बजबी नी पाता और अपने आपको इतना बड़ा कमांडर कह रहा है खैर हम देखते हैं लाद लगते हैं इसके मुपे और बंदा बहुत दूर जागे गरता है मतलब भाई अपने आपको कैप्टन बोलने है और पीचे से लाद आ रही है उन्हें पते नहीं चलना खेर हम देखते हैं कैप्टन जो यह होता है भागता हुआ फिरन तुरन जाता है जाओ ट्यान के सामने कड़ा हो जाता है अब सबी लोग ना उसे देख रहे होते हैं और हम देखते हैं एक लड़की कहरे होती है कि वाओ सो स्टैलिस यह बंदा जैसे कि मैंने एक्सपेक्ट किया था बहुत बड़ी फैमिली है मतलब बहुत बड़ा फिगर है दूसरा बंदा कहा रहते है कि हाँ लेकिन यह पार्टि में आ कैसे गया खैर तबी एक बंदा आता है कि वह सब तो ठीक है लेकिन भाई मुझे लगता है डिसिप्लीन में मैं मरना डिजर्फ करता हूँ अब बंदा यह बात बोलता है जैसे यह बात बोलता है सभी लोग देखके दंग रह जाते है यह लड़की बोली होती क्या कैप्टन यू पॉलाइट हो रहे है क्या मैं जागी हूँ न अब बंदा बोल ला होता है कि यह सब बन्दे को मेरे बारे हम पता चल चुका है बागी यह को पता ना चले इसलिए अपने आपको इसने सब ओर्ड्रेने लाए अब जया घर रहा हो कि अच्छा तो तुम्हें पता होना चाहिए कि तुम आखिर कर क्या रही हो है अब जैंटेन ये बात बुल ला होता है वह बंदा ग्रीट करता है कि बहुत मुझे पता है कि मुझे पता है मेरी जो यू फैमिली वह आपके प्रती लोयल है मैं आपसे भीक मांगतों मेरे भाई को छोड दीजिए चोड़ दो जो भी है वो यह बात बुल ला हो इसी के साथ हम दिखते है इसका भाई खड़ा होता है कि बाई तुम यह कर क्या रही हो वाफिक मांग रहे हो इससे अब जैसी यह बास सुनता है कि सालिब कधे गई गहीं कि चुप हो जा फमीना अब में दे कि बस बस बहुत हो गया यहां पे जो कच्रा है ना वो साफ करो और दफा हो जाओ अब जेंटेन यह बात बोलता है यह बंदा कि ठीक है खैर तब इस सीटिंग के फादर आ जाते हैं यह सडली महौल चेंज हो गया वैरी गूड वैरी गूड क्यों ना हम चलके सेगंड फ्लोर से हो रहा है तू नहीं किया तना यह सब कुछ अब बताओ गयास करो कि वो इंसन अब इस भूड को कोन सकता है एकचली में इस यह इनिए इंसान और कोई नी बढल की संफैमिली का है जिसकी मतलब वाट लगने वालती उस दिन बट यह बचिया था यह बंदा बोलता है कह र कि ब्रदर युद देखो मुझे मुझे माफ कर दो मैं अपनी सारी प्रपर्टी तुम्हारे नाम करने वाला हूं प्लीस मुझे बख्ष दो चल साले तुरंत हम देखे हैं लात पड़ते हैं इसके मुझे और इस बंदे का दात वगरा होता है मुझे से खून वगरा भी आ रह जो ठूख होता है वो अपनी मंदर ही घटक लेता है मतलब जैसे तैसे करके खैरी बंदा बोलता है कि बाई आखिर वो इंसान था कोन अब बहुत जाले डर चुका होता है इसका भाई कहरा होता है कि हाँ वो इंसान कोन था रुक बताता हो तुझे कान में खुसर खुसर रहते कि अब हमेना एक अपोर्शनेटी डून नी पड़ेगी हर जाना बढ़ने के लिए उसके फेवर में अब वो बन्दा ये बात बोलता हुँ जा रहा होता है हमेना मीटिंग रूम दिखाए देती है जहां पर मतलब दिखाया जाता है जहां पर हम देखते हैं तीनों चार हम देखते हैं सेटिंग बहुत ज्यादे खुश हो जाते ही कि आपस में बात्चित करने वाली बात मतलब समझ रहे हो ना तुम लोग खैर अंकल बोलते हैं कि हाहा देखो मुझे ना मेरे बतीज़ता कुछ बात करनी है बागि तुम नों गर्स जाओ आपस में बाते करो ना अब जो जेंटियन होता है वो ये बात बोल ला होता है अंकल आगरीड करते हो और के वह कहारे होते हैं कि वैन फैमली की हजतना तुमारे हात में है जो वो होने वाले मेरी फैमली को बचा लो प्लीस अब जेंटियन ओंका हाथ पगड़ो valid बहुन लेकिगगारे आप बुश कोटा कॉम्पेटिसन है सौरी मुझे माफ कर दो मैं तुम्हें परिसान कर रहा हूं लेकि मेरे पास से बारे मैं तुम्हें बता दू यह ना एक बहुत बड़ी बड़ी फैमिली के बीच मों होता रहता है और यहां करना क्या ही बड़े मर्षान्ट होते रहते हैं जो कि मरते रहते हैं एक दूसरे के लिए मारते रहते हैं कोई जादा खाता है झाए 자री बाते होते हैं नंकर रूसे बड़े बड़े बंदे हैं उन्होंने रूलज करनी के लिए कुटा कोपिया जिसके जतनே रैंक आएगी उस से सेर है वह ज़ाद अकम होगे है ना अंगल कहरे होते हैं इतना सिंपल निया जितना तुम्हें लग रहा है में जो सेर बहुत जादे गिरते जा रहे हैं मार्केट के अंदर और बहुत सारे लोगों ने मना कर दिया हमारे साथ काम करने के लिए हमारी फैमली को वो लोग नीचे अब अंकल बताते जो थे कि कि हां सभी बोला तुमने इसके अंदर न सारे जितने भी मार्शल आर्टेस हैं तो प्रैक्टिस कने के लिए भी आते रहते कभी कबार तो देख लो अब तुम्हें कैसा लगे अब जेंटियन बोल ला होता है कि अंकल चिंता मत करो अब जेंटियन सुसरा होता है कि यार ये तो मेरे लिए रेल अपोर्चनिटी है अब जेंटियन बोल ला होता है कि हां अंकल आप चिंता मत करो मैं इसमें पार्टिस्मेट करूँगा अब मैं आपको बता दू कि आखिर जेंटियन ने इस कॉम्पेशन को लिए कि इतना एकसाइट क्यों है अगर आपको याद होगा लाश्ट एपिसोड में जो जेंटियन था जब इस सन फैमली के पास गया था तब इसने ना कुछ याद किया था जब यह बहुत छोटा था तब इसकी मम्मी के उपर बहुत सारे बंदे आगे था अटेक करने के लिए तो जिसमें से बहुत सारे मार्सल आर्टिस्ट थे अब उनको ढूणने के लिए यह ऐसे ऐसे कॉम्मटेशना पार्टिस्पेट करता है ताकि उन्हें आसानी से वो बंदे मिल जाए वह यह हम देखते हैं यहाँ पे न दोणों लड़किए आपस में बाते करते भी सुनदी हुती है कान लगा कर रही होती है कर यह लोग किस बारे मिल बात कर रही है तब ही जो उसकी बहन होती है न इडेन बोलती है रही होती है कि हो सकता है कि वो लोग न साधी के बारे में बात कर रहे हो अब लड़की से के सामने थोड़े ना करेंगे तब ही हम देखते हैं मिस्स यह आ चुकी होती है सोच रही होती कि साधी क्या मतलब सीटिंग और जैंटियन की साधी होने वाली है फिर मुझे सैड क्यों फील हो रहा है अब सीन सीप्ट होता है हमें ना चैन फैमिली के बारे में दिखाया जाता है जहां पर हम देखते हैं भाई ये लेडी तो बहुत जादे ही आगबो बुली हो चुकी होती है तब एक बंदा आता है कि मास्टर सारी इंफर्मिसन आ चुकी है जैंटियन के बारे में आप देख लीजिए अब वो लड़की देखती है मतलब जो आणटी होती है वो देखती है खहरी होती कि इसकी तो या आर्मी में चला गया था इसी के लगता है कि आर्मी में जाके हमारी फैमिली से पंगा ले सकता है फिल्कुल भी नहीं वैसे अगर आप में ऐसे बहुत सारे बंदों ने अगर मेरी सीरीज देखे होगी इस चैन वाली तो उसमें न जो सिया है उसकी जो मौ में न विल्कुल सेम टूसे मिसके जाशी लगती है इसे देखे न मेरे को उसके उनकी याद आ गई खेर जाने दो यह लड़की बोले होते हैं गरती कि अरगेट मेरी फैमली उसे कच्चा चबा जाएगी मसल के रख देगी ऐसे कुट्थे बिल्यों को अब हम देखते हैं वो ये बात बोले जा रही होते हैं कहरी होते हैं चिंता मत करो मैं इसे एक बार इसे जड़ से खतम कर दूँगी और हाँ उस साली कुतिया को फिर से वापिस लेकर आऊँगी एक बार ये मर गया ना उस कुतिया वापिस आ जाएगी अब ये कुतिया के बारे मैं पता है क्या मतलब जो सीटिंग है ना उसके बारे में बात हो रही है क्यारा हम देखते हैं अंकल बोल ले होते कि जो आपने मतलब बोला था ना तो जो वो बंदा है वो रेडी है लेकिन उससे पहले ना वो कोटा कॉम्टिशन आप पार्टिस्मेट करेगा उसके बात देखेगा ये पता चल देगा मैंने तक टेक नहीं किया अभी लड़की किया कहा तीन काम दिया था मैंने तुझे तीन में से तुदो काम ही नहीं कर पाया तयरी यहां पर रहनेगी खैर तभी हम देखते हैं इसने फायर कर दिया होता है और आपने ही मतलब जो चमचा होता उसे निप्टा जिसका नाम होता है साउगवांग अब हम देखते हैं उसकी जो बहन होते हैं वो इसे गिफ्ट वगरा दे रही होती है कि आई होप कि यह तुम्हें पसंद आएगा अब यह बंदा बहुत जादी खुस हो रहा होता है मतलब अच्छा है या बच्छा भी तो अब अंटी नब जादे रो रही होते हैं कि मैं बस आसा करती हूं कि साउगवांग ठीक हो जाए अपनी बिमारी से ठीक हो जाए और मैं इसे बड़े होते पर देखूं भले ही मैं मर जाओं जैंटियन बोलता है कि मैंने सुना है कि एक टॉप क्लास का जो स्पैसलिस्ट है दिमाग का वो जो जैंटियन बोलता है रहते कि आंटी आपको नहीं पता है क्या मेरे पास ना सेयर की थोड़ी कॉपी है ड्रेगन ग्रूप की वो भी मैं यह आपको बताना भूली गया था तब भाई दरबाजा खुलता है एक बंदा आता है दरबाजा में लात मारता हुआ भाई मतलब दया खुलता है वही हम देखते हैं सूच रहोती कि भाई यह मरडर करने वाला बंदा बंदा क्या कर रहा है यहाँफन मुझे नि लगता है कि आउंटी यह पारसल है मैं आपको उच्छार काम थे तुम्में अब हुआ क्या है क्या हुआ खरा है प्या उड़ दिया इन दोनों को मतलब माँ बेटे को इस चक्कर में आंटी नराज है बहुत जादा आंटी कहरी होती कि तुम्हारी हिम्मत कैसे वे उनका नाम लेने की बताओ मेरे को मेरे को उनके साथ कोई भी रिलेशन नहीं रखना है अब हम देखते हैं वो कहरी होती कि वो कमीन जाने के लिए कुछ बेजा है आप फुद देख लो अब वह पेपर वगयरा दे रहा होता है कह रहा होता है कि यह देखो अब हम देखते हैं बाइचाने का दोर पर एक पेपर वगयरा रखा होता है में उन्होंने आपको एकसेप्ट भी कर लिया है और आपके बेटे को भी वह आपके बेटे को भी खाना खिलाएंगे और आप कपड़े भी देंगे अब यह सारा बामला बता रहा होता है लेकिन हम देखते हैं जो आंटी होते हैं फटा फट वो लेती है अब लेने के को कमपलसेट करना चाहते थे हर जाना देना चाहते थे अंटी और कुछ भी नहीं है अब हम देखते हैं यह बंदा बोलता है कि लेकिन आपको सावगवां के लिए तो चाहिए ना उसे तो पैसे की जरूत होगी ना अब यह बंदा यह बात बोल ला होता है अब जैसी बात होता है यहां बूब आता है ना उसके बारे में तो चाहते हैं कि आपको पूंदा कुछ बोली रहा होता है तो इसका मतलब मिलेट है मेरे लिए मैं देखते हैं गरुट है ये साबगते बंधे के साग जय सी टांग वह ना यह है नहीं ओ زाग इसा नहीं कोई कोई बात नहीं, मैं आंटी को मना लूँगा, चिंता करने वाली बात ही नहीं है, अब हम देखते हैं, बन्दा बोल ला होता है, कि तेरी इतनी हिम्मत साले, अब ये बन्दा जैंटियान उसे पकड़ता हुआ, खिड़की के पास ले जाता है, अब ये बन्दा बहुत जादे घबरा जाता है, जो दूसरा बन्दा होता है, वो बोलना है, कि चंता मत कर, मैं तो बस बता रहाता है, जो मेरे को अंकल ने बोलता है, एक आंटे के लिए तुमने यह सब किया लेकिन मुझे लग रहा है कि वो बंदा तुम्हें बाद में परिसान करेगा अंटी तोड़ा गुस्ता कर रही होती है जैंटी आंटी आप चिंता मत करो मैं हूं न मैं सबको स्वाट आउट कर दूगा वहीं से इन से प्लता पता चलता है वो बंदा भाई हमारी पुलिसमेन आ चुकी होती है नई क्रेस है यह मेरी कसम से बता रहा हूं अभी जो लड़की होती है जैसी जैसे आगे बढ़ रही होती है यह बंदे के दिल में तो मतलब भाई क्या ही बोलो मैं आरी चल चुकी होती है यह बंदा हाथ मसलता हुआ कि लेने के चल निगल हरकते कर रहा है मेरे से दफाव यहां से अब भाई यह लड़की एटिटीट दिखाती भी भाई उसे लाद दे के मारती है और इसके कंचे वगएरा जो अंडे वगएरा होते हैं पूट चुकी होते हैं बचारा आप होटल में क्या ही दिखलाएगा क्या सेंसेट होता है हमेना अंटी का घर बगएरा दिखाए दे रहा होता है जहां पर हम देखते हैं ट्यान बोल रहते हैं कि आंटी देखो मेरे पास ना कुछ सेर है जो कि मैंने आपके लिए ले रखा यह लो अब जैसी देखने करी ती क्या यह अरे मैं यह कितनी खुसु मैं नहीं बता सकती मैं इसका रीपे कैसे करूंगी अगो रीपे करने की बात ही बोल ली होती है तब हम देखते हैं उसकी बहन आ जाती है इडाउन को खुन से तत पर भर दूगा मतलब खुनी खुन कर दूगा अब इसी के साथ म्याओ म्याओ कि वाज आ रही होती है मतलब वह जो लड़की है वह मिली बन चुकी है और कुछ हरकते घर रही है जेंट्यान समद जाता है कि में जो बुला रही है फटा फटा वो बहार आता है हमें पेड बगर अगर सीन दिखाए दे रहाता है जहां पर हम बहुत सारे पेड होते हैं यहां क्या कर रही हो अब नीचे से पेड की तरब देखता है पता चलता है वो लड़की पेड के ओपर ही होती है वह बोली होती की घर रही होती है पेड को बहुत गंुछ सार आता है उसका नीचे वार्टन है है और वो ना उसी मार्सलाट स्कूल से है अब जैसी से पते सलता है कि ली गवांड डाउ जो भी है वो बंदा आ है चलो ठीक है अब नर्ग संधार होगा अब बात बोलता हुआ होता है जहां पर हम देखते हैं प्रिजन के इंदर जो होता है कि मैं तुम लोग को बताने वाला हूं मैंना लीका लेफ्ट हैंड था तो मतलब डिपूटी डेक्टर था तो आज मैं यहां का बॉस हूं तो मेरी है तो तेरी हिम्मत कैसे मेरी बात औको इङ्नॉर करने गी कैरी से लग रहा होता है कि यहांका सहटा यह है वही हम देखते हैं जो पोह होता है पीशे पलड़ता है कहे रहा होता है कह रहा है इसके लोहे की चुछेर होती है वो पकड़ ली होती है और इसके पास आ रहा होता है और देखे मारता इसके सर पे अब आई मोट तुंद मुलकी पेट वगरा जो है उसके क्या ही बोलो मैं अब देखो ज़रा पोस बनागे बैठा है इसी के साथ ना पोस पर थूप भी रहा होता है क यहां से इमत कैसे भी तेरी तब ही हम देखते हैं जेलर आ चुका होता है बोल लाता है कि तुम लोग इतना सोर की मचा रहे हो और हाँ अब यह जेलर नहीं पर इन लोग के सामने तो इस पर चला रहा है लेकिन हम देखते हैं बाहर जाने के बाद नहीं बहुत ज़्यादा वही है जिसे जेंटिया डूंड रहा है खैर क्यों डूंड रहा है वो हमें आगे पता चल जाएगा यह बन्दा बोलता है कि पो पता है कितनी मेहनत लेगी तुम्हें बाहर निकालने में अब पो देखते है कि अरे लीकवान डाओ तुम तुम एक्चली में मुझे ले निक के लिए अब इतना सारा मामला हो चुका होता है बाई यहां परना इस पो की हालत पतली हो चुकी होता है क्या लीभू मारा गया कैसे अब सौर्ड मैन बताता है कि वह मैं तुम बाद में बता हूंगा ठीक है अब हम देखते हैं यह बन्दा अपनी तलवार वगरे निकालना होता है इसको मतलब सौर्ड मैन के नाम से लिए जाना जाता है क्योंकि यह बन्दा ना तलवार वगरा यूजिस करते रहता है क्यारी बन्दा बोलता है कि चिंता मत करो मुझे सब कुछ पता चल चुका है मैं तुम्हारे पास इस एक डील के लिए आया हूँ जैं टियान ज कर रहते हैं तो चलो चलते हैं फटा फट चोड़ेंगे निस साले को अब यहां पर दोनों रेडी हो चुकी हो चुकी हो चलो पार्टी साटी करेंगे आज अब सीन सिफ्ट होता है हमेंने कार जाती वी दिखाई दे रही होती है जहाँ पर हम देखते हैं जिस कार के अंदन अब वो यह बात बताती है जैंटियन के रहते हैं अच्छा यह ट्यांडो होटल फिर से ओहो मैं परिसान हो गया इस होटल को देख देखे मैं चाहता हूना कि कल से यह होटल यहां दिखनी नीचे है समझे अब जैंटियन न यह बात बोल देता है जैसी वो यह बात बोलता ह कि फाइनली कुछ बढ़ा करने वाले हैं मज़ा आएगा अब सीन से प्रता हमेना एक कार और आती भी दिखाई देती है अब जैंटियन देखता है कि अरे रुक जाओ रुक जाओ एक मिनट ये कार तो भाई आंटी के पती की लग रही है वो भी यहां पर आ रखा है कोई बात सारे सारे बदमास है अब दे एक बंदा होता है कहे रहाते सारे बहुत जबहुत जादा सुक्रिया कर रहा है यह अरे नहीं ऐसी कोई बात नहीं आपके जितनी स्ट्रेंथ है ना उस पर मैं भरुसा कर सकता हूं आपके उपर है ना अच्छा रहेगा अब हम देखते हैं बद्दा अपने खुदी जूस पी रहा होता है और कह रहाते हैं कि हाँ कोई बात नी को बाते हैं चिंता मत करो मैं हूँ ना अब सब लोग भराम से रहेंगे हम सभी लोग हैड़ाउन को बहुत आगे बढ़ाएंगे और सभी लोग साथ में अमिल के गाम करेंगे सभी लोग खुस हो रहे होते हैं वही हम देखते हैं हमेना लू अंकल पर दिखाए जाते हैं जो कि कह रहे होते हैं कि इस बंदे ने मेरे को इंवाइट किया था मुझे गुस्ता आरी है लिबाओ ने मेरे को इंवाइट किया औ अब हम देखते हैं, रियूनिट के बारे हम बात हो रही होती है, एक बंदा बोलता है रहा होती है, यह तो तुमारे लिए बहुत अच्छी पॉर्चुनिट है, ब्रदर यू, चलो चलो, तुम तो बहुत ज़ाद लखी हो, लेकिन हम देखते हैं, अंकल साफ इंकार कर देते ह तब ही हम देखते हैं, पो आचुका होता है, भाई, यह बंदा पहले पतला हुआ करता था, लेकिन जेल में जाने के बाद नहीं यह बंदा मोटा हो चुका है, बोल लाते के रहते हैं, लिए बहुत समय के बाद मिले है ना, गुस्ता हो क्या बीबी, अब जैसी यह लिए ल अतना जो यह बंदा होता है, सौड मैं, यह बंदा कहा रहा होता है कि जितने भी सेर हैं, फटावट हमारे नाम कर, अब इस बंदे ने अंकल को एक जोड़ार अटैक देके मार दिया होता है, और भाई, अंकल नीचे गिर चुके होते हैं, अब यहाँ पे हम लोगो एक सीख बहुंगी नहीं, अब जो इनकी बेटी होते हैं, वह यह बाद बोल ली उती है, मतलब यह बहुद भाई पर रहा हैं, वह तेरे बेटी बहुत अच्छी है, और इसके ज़्यादी हमत है, कैसा रहाएगा कि एक रात के लिए तूसे मेरे पास बेज दे, मैं तो यह जाने सारे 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 बंदे वाली होता है कि यहां सारे सारे गफ़रारे होते हैंगे अब दिखा मेरी पावर देखी तुम लोगों ने बताओ अब उंकल बोल ले होते कह रहे होती कि यहां पे ना सारे एक सारे बंदे जैलेस होने वाले हैं इस बंदे से है ना अब यह लड़की बोलती कह रहे थी कि कि इनसान है या नहीं है कैर तभी एक बंदा हाता है कि वाव वंडर्फुल भाई वंडर्फुल अब यह बंदा और को यह न चैन फैमिली को ने फ़ल बंदा होता है वह यह बात बताता है कैर हम देखते हैं जैसे سोड मैन को पता चलता है कि ये चैन फेमिले का बंदा है ये बोला लाते के रहते के रहे मेरे को बहुत ज्यादा सरम आ रही है यार कि मैं तुम मेरे को अपने फादर से कम्पेर करे हो मैं तो इसके बराबर बिल्कुल भी नहीं हूँ खेर तबी हम देखते हैं ये बंदा बोल लाते हैं कहा रहते हैं कि अच्छा मुझे लगता है कि मैंने कुछ मिस कर दिया यहां पर यार बहुत बड़ा मिस हो गया कुछ अरे नहीं भतीजे अब तुम आई गयो तो मेरे पास ना कुछ भी निता तुमें देने के लिए कैसरेगा कि मैं ये लड़की तुम्हें दे दूँ बताओ अब ये बंदा खुस हो जाते है कि क्या ये सच है माश्टली तुम क्या सच में मुझे देने वाले हो वैसे मैं किसी और का ना फायदा नहीं उठाता हूँ अब ये बंदा ये बात बोली रहा होता है इतने हम देखते हैं अंकल बोलते है कि अगर मैं मर भी गहना यहाँ पर तब भी किन किन को तुम मैंसे किसी के हवाले नहीं करूँगा समझे अब अउनकल को उठानी जा रहा होता है वह हम देखते हैं यह बंदा फिर से रेडी हो चुका होता है चैन उसे मानने के लिए कि हो है और इसकी तूपना जाए बहुत ज़्यादा ओंगली कर रहा है अब देखते हैं लड़की होते है। किन्किन वो देख के मतलब हैरान हो जाति है और तुरह जांत जांत जाती है। तो पिर तुस्य मैं को ऑना दो नदो मेरा है मेरी ने मReCo को मिherिये गिफ्ट किया तो मुझे जच कर रहा है !! इहां पर सारी सारे बंदे हशंने लगताए कर्ः कि इसकी मम्मी न इसे होटल गिंफ्ट कर रहा होता है इसमें हसने वाली क्या बात आप तु नर्क में जाने वाला है क्यां पर आप मास्टर ली भी आ रखे है और मैं देखता हूँ तू क्या करेगा अब जैसे इस बंदे को पते सिलता है कि ये बंदा जैंट या नहीं ये बंदा तो रफे डर जाता है क्या तुम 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 जैंटियान हो अब तभी हम देखते हैं मास्टर लीक बोलता है क्या रहे पैनिक मत हो मैं हूना यहां पर यह तुम्हारा कुछ नहीं बिगाड़ेगा भाई ऐसा स्वर्ड मैन बोल ला होता है इसी के साथ यह बंदा खुस जाते क्या रहते की तो मुझे लगता कि तेरा होटल ना पूरा तबाह हो जाएगा अब यह बंदा हस्ता वह बोल लाते क्या रहती क्या मेरे चैन फैमली नहीं दस साल विच चुके हैं अगर तुम मर भी जाएगा ना तब यह ओटल लो कुछ नहीं पारए पढ़ने वाला जैंटियान बोलता ह सारी चीजे हो चुकी हैं आप चिंता मत करो बस आपना आस पास की चाली करवा दो यार जो भी बंदा हो तुम्हारे सामने बहीं ही दो बिलाने तो जिसे ही बुलाना है वैसे हम लोग इतने जानबक्स देते हैं खैर तब यह बंदा गोलता है कि मास्टरली सच में स्मार्ट है तो यह कमीने मैं तुझे चल एक मौका देता हूँ अब इस बंदे ने गल्दी कर दी होती है उंगली दिखा दी होती जैंटियान को जैंटियान को गुसा जाता है उसने उसका हाथ पकड़ और मोड दिया कहरा होते कि तू मेरे को उंगली दिखा रहा है साले अब यहां पर गोलमाल चल रही है जो मतलब उड़े जा रही है अब हम देखते जैंटियान बोल लाते कहरा है कि साय तुझे गलत पैमी हो गई है मैंने किसी को प्रोटेक करने के लिए नहीं बुलाया बल भाई ले भया हो या कल्यान खेर तभी मास्टर जो यह बंदा होता है कि यंग मास्टर चैन क्या हुआ आपको भाग रहा होता है उसे बचाने के लिए लेकिन हम देखते हैं जब इस स्वोड मैन ना इसके पर अटेक कर देता है जैंटियान के उपर तभी हमारा टैंक बीच जागे गिरता है पता चलता है क्या इतनी पावर हम देखते हैं भाई हमारा जो सौड मैन होता है नहीं हमारा नहीं मतलत दूसरे गा यह बहुत दूर गसिटता हुआ जाता है और कहर आथा कि इसकी तो मैं एक्सपेक्ट नहीं के साथ जो बंदा है बहुँ ज़्यादा और बहुत ज़्यादा है तुम जैंटियान के साथ में क्यों हो वो तो मैं आखिर क्या ही देदेगा तुम मेरे साथ जोइन हो जाओ हम फिर इस पूरे हेडाउन के ओपर रास करेंगे राज अभी बंदा हसता हुँ बोलता है लेकिन हम देखते हमारा टैंक ना थूख देता गयरा तेकले तेरी बेस के आथ थूख अब इसके मूपे थूखने के बाद ना यह बहुत ज़्यादे गुस्से में आ चुका होता है लेकिन यार इसे गुस्सा क्या ही करूँ मैं पियना पड़ता है कह रहा है कि चड़ो जाने दो तुम मारे जो श्ट्रेंट अब बहुत अच्छे तो विलन होते हैं अब जैन यह बात बोल ला था बंदे को बोलते हुए हम देखते हैं इस बंदे को ठाली होता है बोल लाते कि मिश्टर ली आखिर आप कॉंप्रमाइस करने की बात की बोल ले हो इस बास्टर ने मुझे मारा है बदला लो मेरा अब भाई देख खुद देखो बाई ओल्ड मैन कितना बूढ़ा हो चुका और यह ना भाई चैन को मतलब ऐसे कर रहा है तो यह कोई जुकता है किया देखते हैं बंदा बोल लाते कि अब तू मरेगा बेटा आप देख तुझे नहीं पता तुने किस सपंगा ले लिया वही हम देखते हैं लियू कह रहे हो देखो जिद्धी मत बनो तुम्हें नहीं पता क्या मेरी जान की कीमत इंपोर्टन नहीं है किन को बचा लो यार वो बहुत जादा जंग है जैंटियन मोलता है रहती कि अंकल लियू आपको चिंता गंदी कोई जुरुत नहीं है मैं हूना आप बस देखते मैं इन सबको ठिकाने लगा दूँगा अब इसके साथना सारे बंदों नहीं गेर लिया होता है अब सारी सारे बंदे आ चीके होते हैं साथ में ना सोड मैन भी खढ़ा होताा अपनी तल्वार वगर लेके वहीं कुछ बात बंदे बात कर रहे होता है कि यह यााइ यह किया उनको खतम कर दूं फिर इस ताकतवर इंसान के साथ मिलके मैं पूरी दुन्या पर रास करूंगा ऐसा सोड मैं सोच रहा होता है जैंटियन बोलता है कि अच्छा तो तु मेरे से लड़ना चाहता है चल एक काम करता हूँ मैंना टैंक को नहीं बोलने वाला बीच मा आएगा वो नहीं आएगा ठीक है चल अटैक कर मेरे उपर जो करना है कर अब हम देखते हैं भाई ये बात सुनने के बाद ना ये बंदा बोलता है किया खैर इस बंदे ने तलवार वगरा निकाल ली होती है जैन्टेयन के ओपर अटैक करनेका आगे बढ़ चुका होता है और ये जैन्टेयन खार अटैक करने ही वाला होता है तरह हिमच, सालएक निल्डाव नो मेरे सामने जैन्टेयन को नहीं मैं किया है उच्छा तो ठीक है फिर अब तुने ऐसा कुछ करी दिया है तो मुझे लगता नहीं है कि तू बचने वाला है मेरे खिलाब जाएगा जैंटियन को बहुत जादी गुस्सा आ चुका होता है बोल ला होता है कि तुरे को नहीं पता ना तो किसके खिलाब जा रहा है रुपजा अब हम देखते हैं भाई यहां पर ना मुझे निपता यह बंदे ने जोड़दार एक केकदे के मारी होते है जमीन से जमीन पे और जमीन में से ना पता नहीं कौन-कौन से काट या पथर जो भी है मुझे निपता यह वो निकल जाते हैं अब यह सोड मैं देखता है कह रहा है कि अच्छा तो तू अपनी एक-एक से रॉक निकाल सकता है पत्थर निकाल सकता है ठीक है फिर तू मास्टर के लाने लाइक तो है लेकिन तू मुझे हरा नहीं सकता हाहा अब यह बंदा अपनी सोड से ना उसको मतलब मारने कुसिस करता है लेकिन हम देखते हैं उसकी तलवारी तूट जाते है क्योंकि वह पत्थर बहुत जादे नुकिले होते हैं अब इसी के साथ नहीं सारे सारे पत्थर भाई इस बंदे को लग चुके होते हैं अब यह बंदा भीग वगरा मांग रहा होता है महीं जेंटेन बोल लाते हैं कि अच्छी बात है चल तेर को बचाई लेता हूँ अब हम देखतें जेंटेन अपनी पावर बढ़ाता है और जैसी पावर बढ़ाता है ना भाई के अंदर सहीता मजहें मरना नहीं है खेर तभी टैंक आता है जोड़ा पंच देखे मारता है ले बेटा अब बाई स्पोकी बोलती बंद हो चुकी होती है वहीं बचा होता है चैन्ट अब इसकी भी पतली हो रही होती है पैंट खेर तो भी मेरे को निर्ल डाउन कराने बारे मोगास कर रहा है अब बंद होने का टाइम नहीं है मुझे नहीं पता भाई ये बंदे क्यों उतर रहे है सबको पता है वैसे तो यहां की बिल्डिक गिरने वाली है कैर हम देखते है एक बंदा बोलाता है कैर राते के ऐसा रखते जैसे यह किसी को बचाने के लिए है और तबी पता चलता जेसी भी भी आचुकी होती है अब जेसी भी आचुकी होती है और यहां पे ना मेरे को भाई यूपी वाला सीन याद हो रहा है कैर इसी के साथ ना जोतने भी ये क्या कहते है से जीसी भी हाद जो भी है वो आचकी होती है घरकोड गिराने के लिए और यह बंदा कहा रहते की क्या हेई तुम तुमारी हिम्मत कैसे भी यह सब करने की तुम्हें परिडाम नहीं पता है कि इसका क्या हो जाएगा जैंटियन बोलता है कहा रहते की देख तेरे होटल के आसबास ना कोई भी मकान नहीं कोई किसी को कुछ नहीं होने वाला और क्या लगता है क्या परिडाम हो सकता है कुछ परिडाम नहीं होगा बाई चिंदा मत कर और हाँ जैसे मैंने बोलाता ना कि वो मेरे को बिल्कुल भी सहन भी पाएगा अब देख तू अभी थोड़ी दर पहला तो बहुत ज़्यादर ठाक हमार के हसरा था आप बोल अब असना साले हस अब 22 बंदे की पतली हो चुकी होती है बदलब हाथ पैर ये बंदा बोल लाता कि रहाता है कि नई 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 भाई प्लीस मुझे माफ कर दो देखो यह हमारा एरिया बहुत बड़ा है मैं बस फैमली का हैड बनना चाहता है तो प्लीस ऐसा मत करो तभी हम नेखते है हमारी क्रास आचुकी होती है बोल ली होती कह है रही होती कि बॉस सारी चीज़े अरेंज हो चुकी है क्या करना है अब जैंटियन मोलते है रहाते है तम वेट किसका कर रहे हो जल्दी जल्दी तबा फटा फट गिराओ अब इसी के साथ जोरदा धमागी की वाज आते है पदा चलता भाई यहां की जो बिल्डिंग है प वाओ यह तूटता हुआ कितना सुंदर लग रहा है कितना प्यारा ना कोई सेक्योर्टी ना कुछ अब सब लोग यहां पर पीसफुली रहेंगे मजा आएगा यार अब हम देखते हैं इस बंदे की हालत पतली उचीकी होती है जैंटियन बोलता है कि तो अब तुम मनने के चाते हो मेरी मम्मी सेंगुवान को पदा चलेगा ना तो तुम्हें छोड़ेंगी नहीं तुमने अफॉर्ड नहीं कर सकते जैंटियन बोलता है कि अच्छा ऐसी बात है तो ठीक है फिर कॉल मिला मैं तुझे एक मोका देता हूं ले कॉल मिला अब यह फोन दे चुका होता ह कैर हम देखते हैं बन人ा यह ही बात सोच रहा होता है और इसी के साथ सेम सिफ ठेट हाँ हमेना चैन फेमली का गर दिखाय जाता है जहां पर हम देखते हैं अईम्टी मातती काटरी होती है और तभी द्रिंगे की वतला फोन की गंटी बगर बसते है जहां पर पदा चलता है अँटी पटावर फोन उठाते करे रहे थी कि हेलो अब भाई हम देखते हैं वो जो बेटा होता है उसका बोल लाता है किया रहते कि माम वो किसी ने होटल तबाह कर दिया है और वो मुझे जान से मारना चाहता है आप प्लीज बचा लो मुझे अब हम देखते हैं उसकी माम बोलती करे रहती कि मैं समझ गई ठीक है डरो मत चंता मत करो कुछ नहीं होने वाला फोन दो जराओ से अब अन्टी ये बात बोलते है बिल्कुल तसली से जेंटियन फोन उठाता है कह रहता है कि सैंगवान अब लेड़ी बोल ली होती कह रहती कि देखो मुझे नहीं पता तू है कौन क्या चाता है क्या नहीं चाता बैस मेरे बेटे को जाने दो मैं तुम्हारी सारी सरते मानने के लिए तयार हूँ जो भी तुम्हारी इच्छा होगी अब जेंटियन जैसी बात सुनता है कि ठीक है फिर अच्छी बात है तो ठीक है फिर अपने आपको ना जाओ और जम्प कर लो बिल्डिंग से ठीक है अपने आपको मार लो एक जान के बदर दूसरी जान तो लेनी पड़ेगी ना कैसा रह गए ये फेर है ना अब जैसी इस लड़की को पता चलता है ना ये सुसाइट करने की बात बोलना है अब अगर तुम लोगों को याद होगा ना जैंटियन के जो मॉम थी उसे भी भाई इस लड़की ने ना मतलब ये अंटी ने जान मुझ के मतलब उसे उकसाया था सुसाइट करने के लिए कह रही है बोलती कह रही होती कि अच्छा तो तू जैंटियान है साले तू उसकुतिया का बच्चा है जो कूद गई थी विल्डिंग से जैंटियान बोलते कह रही होते कि ओहो ऐसा लगता जैसे तूने अपना डिसिजन ले लिया है ठीक है फिर मैं तिरे ले बहुत बहुत पेइनफुल मौत रेडी करता हूँ अब जैसी इन्हें पता चलता है न यह कह रही होती कि अब बहुत सारा पैसा दे सकती हूँ जैंटियान बोलते कि पैसा तुमें सच में लगता है कि पैसा हर प्रॉब्लम का सल्यूसन है मुझे डर है कि अब तुम मरने वाली हो बहुत बुरी तरीके से एक खतरनाक मौत तुम्हारा वेट कर रही है चिंता मत करो अब जैसी जैंटियान यह बात बोलता है फोन कटो चुका होता है यह आंटी गुसे में आती है और अपना फोन दे के मारती है फोन नीचे देखे मारती कह रही होती कि जैंटियान मैं तुझे कभी माफ नहीं करूंगी खेर इसके सकल भाई बंदा जैसी क्यों लग रही है मेरे को बंदर या अब हम देखते हैं जैंटियान बोलता कह रहा है कि देख ले भाई तेरी जान के कोई कीमत ही नहीं क्या क्या करे सकता हूँ अब जैंटियान बहुत बहुत बोलता है है चाहरा है कि मैं तो बचाता हूं कि कुछं कोसिस नहीं कर सकता है मैं तो यह नहीं बचाने वाला अब अगले जनम में अच्छा इंसान बन के रैडिय ही हो मतलब पैदा हुई हो अब हम देखते हैं जोड़दार पंच देके मारा होता है वो बंदा बहुत दूर जाके गिरता है और खतम खेर तभी यह सौड मैं खड़ा होता है क्या क्यों हो है यह सब देखो मैं मरने वाला हूँ और मैंना हेड़ान का सबसे पाउरफुल इंसान बनने वाला था मतलब बन चुका था लेकिन अब मरने से पहले मैं जानना चाहता हूँ कि आखिर तो मुझे क्यों मामार ना चाह रहे हो अब सोड मैं यह बात बोला होता है जैंटियन याद है वो औरत याद है जो बिल्ड लिंग से जम कर गई थी 10 साल पहले अब जैंटियन अपनी मौम के बारे हम बात बता रहा होता है और कहरा था कि जिन्होंने सुसाइड कर लिया था बिल्ड लिंग से और इसी के साथ जैंटियन पर एक सिरीज आ रही होगी जरह उसे च कि उसने ना पूरी फैम्ली को रेवेंज लिया था इस बंदी ने सिर्फ अपनी डेर बस इसी अजल Apps साथ मुझे टी मजुँ कर सकते हैं सब्सकता हुएं लूट करके ऑफार लाइक लुटे करहा है। कि बारा कॉल करके कह रहा है कि वीडियो डाल दूसरा बंदा कह रहा है कि बाई आजाओ फरी फायर कहलते हैं अब ऐसी तीसरे बंदे ने बाई सजेशन वगएरा दे दिया था मेरे को तुम लोग भी कर सकते हो यार तो मलता है का लेको ने वीड़ तो वकिले टेक केर फॉलो क बलो लुक्ति पॉलो लो लुलो लो लो वकिले ब creator क?".